namaskar dosto, मैं Dr Ap Kushwaha स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे oligospermia की। oligospermia यानी कि low sperm count. Low sperm count जानने से पहले हम ये देख लेते हैं कि नॉर्मल स्पर्म काउंट कितना रहना चाहिए। तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के according normal sperm count 40 million पर एजुकुलेशन होना चाहिए। यानी कि ड्यूरिंग सेक्स के टाइम पे जो सीमन एजुकुलेट किया जाता है उसमें 40 मिलियन स्पर्म काउंट होना चाहिए। और सेकेंडली बोला है डब्ल्यू एच ओ ने कि 15 मिलियन पर एम एल स्पर्म काउंट होना चाहिए। यानी कि या तो एक बार में जो एजुकुलेट किया गया सीमेन उसके अंदर 40 मिलियन स्पर्म काउंट होना चाहिए या एक एम एल के अंदर 15 मिलियन स्पर्म काउंट होना चाहिए। अब हम बात करते हैं oligospermia. देखिए oligospermia किस कंडीशन को कहेंगे। अगर 15 मिलियन पर एम एल से कम अगर स्पर्म काउंट हो गए हैं तो उस कंडीशन को हम oligospermia कहते हैं। अगली कंडीशन आती है एजोस्पर्मिया। देखिए एजोस्पर्मिया किस कंडीशन को कहा जाता है। अगर स्पर्म काउंट नील हो गए हैं या कंप्लीटली अब्सेंस हो गए हैं तो उस कंडीशन को एजोस्पर्मिया कहा जाता है। अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिन ऐसे कौन से कारण हैं या ऐसी कौन सी वजह है जिनकी वजह से स्पर्म काउंट कम हो सकते हैं। पहली वजह आती है वेरिकोसील। देखिए वेरिकोसील क्या होता है, जो टेस्टिज है, टेस्टिज की ब्लड सप्लाई के लिए कुछ आर्टरी और कुछ वेन्स होती हैं। अगर इस जो टेस्टिज की वेन है अगर उसके अंदर स्वेलिंग आ जाए तो उस कंडीशन को वेरिकोसील कहा जाता है। और इस वेरिकोसील की वजह से पर्सन में प्रॉपर मात्रा में स्पर्म फॉर्मेशन नहीं हो पाता और उस कंडीशन को में oligospermia हो सकता है। अगली कंडीशन आती है हाइड्रोसील। अगर जो टेस्टिज है अगर उसके अंदर पानी भर जाए, देखिए टेस्टिज की लेयर रहती है ट्यूनिका वेजाइनलिस, अगर ट्यूनिका वेजाइनलिस में एक सेक रहता है, अगर उसके अंदर फ्लूइड का कलेक्शन हो जाए तो उस कंडीशन को हाइड्रोसील कहा जाता है। देखिए हाइड्रोसील के केस में भी oligospermia देखा जा सकता है। इन्फेक्शन की कंडीशन हो सकती है, यानी कि इन्फेक्शन अगर टेस्टिज में कोई इन्फेक्शन हो गया है तो उस केस में भी oligospermia हो सकता है। या ऑर्काइटिस हो गया है और ऑर्काइटिस की वजह से भी हो सकता है। जब मम्स हुआ है, कोई मम्स का इन्फेक्शन हुआ है या कोई ट्यूबरक्लोसिस का इन्फेक्शन हुआ है, उस केस में भी oligospermia हो सकता है। देखिए अगली कंडीशन आती है डक्ट ऑब्स्ट्रक्शन, यानी कि जो देखिए स्पर्म कहाँ फॉर्मेशन हो रहा है, स्पर्म का फॉर्मेशन होता है टेस्टिज के अंदर। टेस्टिज के बाद उसको कुछ डक्ट लेके जाती हैं, अगर उन डक्ट के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए तो उस कंडीशन में भी oligospermia हो सकता है। एक आती है एजुकुलेशन प्रॉब्लम। देखिए एजुकुलेशन प्रॉब्लम क्या है कि रेट्रोग्रेड एजुकुलेशन हो रहा है। रेट्रोग्रेड एजुकुलेशन का मतलब कि जो सीमेन है वो बाहर निकलना चाहिए, जब सेक्स करते हैं उस टाइम पे एजुकुलेशन होना चाहिए। वो एजुकुलेशन ना होने की बजाय जो सीमेन निकलता है वो वापस यूरेथ्रा के में ना निकलने के बाद वो कहाँ चला जाता है, ब्लैडर की ओर चला जाता है। अगर वो ब्लैडर में जा रहा है, बाहर नहीं निकल पा रहा है, तो ऐसी कंडीशन को रेट्रोग्रेड एजुकुलेशन कहते हैं और ऐसी कंडीशन में भी oligospermia होगा, क्योंकि देखिए सीमेन बाहर ही नहीं निकल के आ रहे हैं, जो स्पर्म बाहर निकलने चाहिए सीमेन के थ्रू वो बाहर ही नहीं निकल के आ, आ पा रहे हैं, वो ब्लैडर में जा रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में oligospermia या एजोस्पर्मिया देखा जाएगा। ऐसा कैसे, ऐसे जो कंडीशन है वो किस केस में देखने को मिलती है, जैसे किसी को डायबिटीज़ की कंडीशन है या फिर किसी का कोई सर्जरी हुई है, जैसे सर्जरी प्रोस्टेट की सर्जरी हुई है या यूरेथ्रा की हुई है या यूरिनरी ब्लैडर की हुई है, तो ऐसे केस में रेट्रोग्रेड एजुकुलेशन देखा जाता है। हाई टेम्परेचर, देखिए हाई टेम्परेचर ऐसे लोग जो लगातार आग वाली जगह पे काम करते हैं, या आग के पास में कोई कांटेक्ट में काम करते हैं, या फिर इस टाइप के कपड़े पहनते हैं, एकदम टाइट कपड़े पहनते हैं, बैठे रहने का काम करते हैं, तो स्क्रोटम का क्या टेम्परेचर बढ़ जाता है। देखिए बॉडी से कुछ डिग्री कम टेम्परेचर चाहिए स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, लेकिन अगर स्क्रोटम एरिया का अगर टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो उस केस में स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा और ऐसे केस में oligospermia हो सकता है। इंग्वाइनल हर्निया, ऐसा देखा गया है कि जिन लोगों में इंग्वाइनल हर्निया है, इंग्वाइनल हर्निया के केस में भी oligospermia हो सकता है। अनडिसेंट टेस्टिकल्स, देखिए नॉर्मली जब बच्चा पैदा होता है तो उस टाइम पे जो टेस्टीज हैं, देखिए टेस्टीज एब्डोमेन कैविटी के अंदर बनती हैं और जन्म से पहले या जन्म के बाद या उस जन्म के समय पे जो टेस्टीज हैं वो स्क्रोटम में आ जाती हैं। लेकिन कई पेशेंट में जो टेस्टीज है वो स्क्रोटम में नहीं आ पाती, किसी की एक नहीं आ पाती, किसी की दोनों नहीं आ पाती, तो ऐसे केस में भी प्रॉपर मात्रा में स्पर्म फॉर्मेशन नहीं हो पाता और ऐसे केस में एजोस्पर्मिया या oligospermia हो सकता है। अगली कंडीशन आती है हार्मोनल इम्बैलेंस। देखिए ऐसा देखा गया है कि हार्मोन इम्बैलेंस होने की वजह से भी low sperm count हो सकता है, जैसे testosterone hormone, thyroid hormone, prolactin hormone, LH hormone, FSH hormone, अगर इनका बॉडी में इम्बैलेंस हो जाए ये हार्मोन, तो इस केस में भी प्रॉपर मात्रा में स्पर्म फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा और oligospermia डेवलप हो जाएगा। जैसे टेस्टोस्टेरोन अगर कम हो गया तो टेस्टोस्टेरोन कम होने की वजह से भी oligospermia हो सकता है। ऐसे लोग जो जिम जाते हैं और लॉन्ग टर्म तक एनाबॉलिक स्टेरॉइड का यूज करते हैं मसल्स बनाने के लिए, जिम में कई लोग मसल्स बनाने के लिए एनाबॉलिक स्टेरॉइड का यूज करते हैं और लगातार अगर लंबे टाइम तक एनाबॉलिक स्टेरॉइड का इनका यूज किया जाए तो ये स्पर्म फॉर्मेशन को इफेक्ट करती हैं, अफेक्ट कर देती है, स्पर्म फॉर्मेशन नहीं हो पाता और पेशेंट oligospermia में चला जाता है या एजोस्पर्मिया में चला जाता है। कीमोथेरेपी, अगर किसी की कीमोथेरेपी हुई है तो उस केस में भी oligospermia हो सकता है। या फिर रेडिएशन या एक्सरे, ऐसे लोग जो एक्सरे जो एक्सरे होते हैं उसके लगातार कांटेक्ट में रहते हैं तो एक्सरे की वजह से भी oligospermia हो सकता है। देखिए कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जैसे कुछ सर्टेन कुछ एंटी फंगल ड्रग या फिर कुछ एंटीबायोटिक ऐसी होती है जिनकी वजह से भी low sperm count हो सकता है। हैवी मेटल के एक्सपोजर में ऐसे लोग जो लगातार हैवी मेटल के एक्सपोजर में रहते हैं, जैसे लेड के एक्सपोजर में रहते हैं, उस वजह से भी low sperm count हो सकता है।
या कुछ लोग जो किसी इंडस्ट्री में काम करते हैं, जो केमिकल इंडस्ट्री है, जैसे पेस्टिसाइड या हर्बिसाइड जहाँ पे बनाए जाते हैं, उसके लगातार उन केमिकल के अगर कांटेक्ट में रह रहे हैं तो उस वजह से भी low sperm count हो सकता है। ऐसे लोग जो ज़्यादा अल्कोहल यानी ज़्यादा शराब पीते हैं तो उन लोगों में भी low sperm count हो सकता है। स्मोकिंग, जो लोग ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं उस केस में भी low sperm count हो सकता है। जब टिबोको, जो टोबैको, पान मसाला ये सब ज़्यादा खाते हैं तो उस वजह से भी low sperm count हो सकता है। इमोशनल स्ट्रेस, देखिए इमोशनल स्ट्रेस एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो लोग ज़्यादा टेंशन में रहते हैं, ज़्यादा स्ट्रेस डिप्रेशन में रहते हैं, उस केस में भी low sperm count हो सकता है। अगली कंडीशन आती है ओबेसिटी। देखिए ओबेसिटी डायरेक्टली टेस्टोस्टेरोन को अफेक्ट करती है और जो लोग ज़्यादा ओबेस हैं उनके अंदर भी low sperm count डेवलप हो सकता है। देखिए अब बात करते हैं कि oligospermia के हमें क्या-क्या symptoms देखने को मिलेंगे। अगर oligospermia हुआ है तो उस केस में क्या-क्या symptoms देखने को मिलेंगे। देखिए मेनली तो हमें ज़्यादा symptoms देखने को नहीं मिलते हैं oligospermia में, लेकिन हमें सबसे ज़्यादा जो मेनली symptoms देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है इनफर्टिलिटी, यानी कि शादी को दो साल, तीन साल, चार साल हो जाते हैं लेकिन बच्चा कंसीव नहीं कर पाते ऐसे पेशेंट। जब वो अपने चेकअप कराते तब उन्हें पता चलता है उनकी कि उनके अंदर एजोस्पर्मिया या low sperm count है। या फिर उनके अंदर जब जांच की जाती है तो पता चलता है कि उनके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस है। या फिर कई पेशेंट में ऐसा देखने को मिलता है कि oligospermia है लेकिन साथ में उनकी सेक्स करने की इच्छा बिल्कुल नहीं होती, लो सेक्स ड्राइव हो जाता है। कई केस में इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी देखने को मिलता है कि oligospermia साथ में उनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी है। कई केस में पेन और स्वेलिंग भी देखने को मिलती है, जैसे हाइड्रोसील जब वेरिकोसील है तो उस केस में स्वेलिंग और पेन देखने को मिलता है टेस्टिस वाले एरिया में। साथ में कई लोगों का जब टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होता है तो उस केस में हेयर फॉल ज़्यादा होने लग जाता है और हेयर फॉल ज़्यादा होने की वजह से जो बॉडी में फेस जो हेयर है उनकी ग्रोथ कम देखने को मिलती है, जब कम हेयर देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं कि जब आप ट्रीटमेंट के लिए जाएंगे तो आपके क्या इन्वेस्टिगेशन कराए जा सकते हैं, आपके जो डॉक्टर साहब हैं आपके क्या-क्या इन्वेस्टिगेशन करा सकते हैं। तो देखिए मेनली जो कराया जाता है वो कराया जाता है सीमेन एनालिसिस। सबसे पहले सीमेन एनालिसिस में नॉर्मली पता चल जाता है कि जो आपके स्पर्म काउंट है कितने हैं, उनकी मोर्टेलिटी कितनी है, उनकी मॉर्फोलॉजी कैसी है, ये सारी बातें हमें सीमेन एनालिसिस से पता चल जाती हैं। आगे किया जा सकता है आपका यूएसजी कराई जा सकती है स्क्रोटम की, जो वेरिकोसील देखने के लिए या कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है ये सब देखने के लिए आपकी यूएसजी कराई जा सकती है स्क्रोटम की। हार्मोन टेस्ट किए जा सकते हैं आपके, अगर आपके हार्मोन इम्बैलेंस है तो आपके हार्मोन की भी जांच कराई जा सकती है।
दोस्तों अब हम बात करेंगे इसकी कुछ होम्योपैथिक दवाइयों की। दोस्तों देखिए, होम्योपैथी में आ, हर पेशेंट की मेडिसिन अलग होती है। अगर आपको low sperm count है तो आप अपने किसी नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलें और अपना इलाज कराएं। होम्योपैथी के द्वारा पूरी तरीक़ा से low sperm count को ठीक किया जा सकता है। हमारे पास ऐसे बहुत सारे पेशेंट हैं, हमने ऐसे बहुत सारे पेशेंट को ट्रीट किया है जिनका low sperm count था और उनको पूरी तरीक़ा से ठीक किया है। आज वो अपनी ज़िंदगी खुशहाल जी रहे हैं। अगर आपके अंदर भी low sperm count है तो आप अपने किसी नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से ज़रूर मिलें और उनसे परामर्श लेकर आप अपना होम्योपैथिक इलाज कराएँ। low sperm count को बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी में इलाज देखने को मिलता है। आइए अब हम जानते हैं इसकी कुछ कारगर होम्योपैथिक दवाइयाँ। देखिए, ये दवाइयाँ सिर्फ आपकी जानकारी के लिए हैं, क्योंकि हम पहले ही बता चुके हैं कि हर पेशेंट की यहाँ पे दवाएं अलग रहती हैं, तो आप अपने किसी नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलें, उसके बाद ही दवाई लें। आप अश्वगंधा किस केस में ले सकते हैं? देखिए, अश्वगंधा अश्वगंधा का देखिए आयुर्वेद में भी बहुत अच्छा यूज है और होम्योपैथी में वेरी इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। जिन पेशेंट के अंदर low sperm count है, साथ में इम्पोटेंसी है, तो ऐसे केस में, या फिर स्पर्मेटोरिया है, तो ऐसे केस में भी हम अश्वगंधा को दे सकते हैं। अश्वगंधा क्यू, अश्वगंधा क्यू की हमें पाँच से दस बूंद दिन में तीन बार आधा कप पानी में दिन में तीन बार दो से तीन महीने तक अगर यूज करेंगे तो low sperm, low sperm count बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अगली मेडिसिन आती है जिनसेंग क्यू। जिनसेंग क्यू किस केस में यूज कर सकते हैं? अगर जेनाइटल जो ऑर्गन है उनमें बहुत ज़्यादा वीकनेस लगने लगी है, बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई है, साथ में जो टेस्टिस है वहाँ पे प्रेशर फील हो रहा है, तो ऐसे केस में जिनसेंग क्यू को पाँच से दस बूंद, पाँच से दस बूंद दिन में तीन बार आधा आधा कप पानी में अगर दो से तीन महीना तक अगर यूज की जाए तो आपके low sperm count पूरी तरीक़ा से ठीक हो जाएंगे। अगली मेडिसिन आती है डायमेनिया। देखिए, डायमेनिया को किस केस में लिया जा सकता है? अगर low sperm count है या फिर बिल्कुल ही एब्सेंट स्पर्म काउंट हो गए हैं और साथ में जो सेक्सुअल डेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा सेक्सुअल डेबिलिटी देखने को मिल रही है, तो ऐसे केस में डायमेनिया को यूज किया जा सकता है। डायमेनिया की दस बूंद आधा कप पानी में सुबह दोपहर शाम एक से अगर दो महीना अगर यूज किया जाए तो low sperm count पूरी तरीक़ा से ठीक हो जाएंगे। अगली मेडिसिन आती है ट्रिबुलस टी। देखिए, ट्रिबुलस टी को किस केस में यूज कर सकते हैं? अगर low sperm count है, साथ में जो सीमेन निकल रहा है वो एकदम पानी जैसा एकदम पतला निकल रहा है और साथ में मोर्टेलिटी बहुत कम देखी जा रही है स्पर्म काउंट की, तो उस केस में ट्रिबुलस टी को यूज किया जा सकता है। ट्रिबुलस टी के, टी के मदर टिंचर की पाँच से दस बूंद आधा आधा कप पानी में दिन में तीन बार दो से तीन महीना तक अगर यूज किया जाए तो स्पर्म काउंट पूरी तरीक़ा से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको video इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप video को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और ये अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमें कमेंट में बताएं कि आपको video कैसी लगी। और thank you so much.